बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब Paper Hacker में। आज हम बात करने वाले हैं जो भी स्टूडेंट bsc 5 semester में है और हम बात करेंगे botany के 2nd paper के बारे में। तो जैसे कि मैंने पहले से आपको इंपॉर्टेंट फर्स्ट पेपर के दिए थे, तो शायद वहां से सारे के सारे क्वेश्चन फंसे थे और आज की वीडियो में botany के 2nd paper के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और दोस्तों को शेयर कर दीजिए। जैसे कि मैं आपको हर बार बोलता हूँ कि 2023 के जो दिसंबर में पेपर हो रहा है, 2024 में भी किसी किसी यूनिवर्सिटी में पेपर होगा, तो घबराइए मत, इन्हीं क्वेश्चनों को याद करिए, पेपर देने चले जाइए। आपको यहाँ से मिलेगा 70% प्लस, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको 15 से 16 क्वेश्चन पहले दिए थे, आप उन क्वेश्चनों को याद कर लेते हो 85% वहां से मिल जाता है। लेकिन आज की वीडियो में केवल हम 10 क्वेश्चन देने वाले हैं, 10 से 12 क्वेश्चन होंगे। इन क्वेश्चनों को याद करके 70% आपको यहाँ से मिलने वाला है। तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करो, दोस्तों को शेयर करो ज्यादा से ज्यादा। कोई भी प्रॉब्लम है तो सबसे बड़ी बात है तो आप मेरे नंबर को नोट कर लीजिए, 70373278 और 38, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप इस पर मैसेज करिए अभी, ठीक है। व्हाट्सएप पर मैसेज करिए, मैं एक एप्लीकेशन का लिंक दूंगा जिसका नाम है Paper Hacker Official App, और एक और होगा डॉक्टर बनो ऑनलाइन। दोनों एप्लीकेशन पर रजिस्टर कर लेना बढ़िया तरीके से, ठीक है ना। Paper Hacker पर आपके सारे नोट्स मिल जाएंगे और डॉक्टर बनो ऑनलाइन पर हमारे एक ऐप, हमारा यूट्यूब चैनल है डॉक्टर बनो के नाम से, ठीक है ना, डॉक्टर बनो के नाम से डॉक्टर बनो ऑनलाइन यूट्यूब चैनल है, उसको भी सब्सक्राइब कर लेना। वहां पे जितनी भी जानकारी होती है, जितनी भी डिजीज होती है, उनके कैसे आ, आ, कौन से डिजीज में कौन सी मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है, क्यों होती है, उसका लक्षण क्या होता है, उसको कैसे हम पहचानेंगे, वो सारी चीजें मैं आपको वहां बताता हूँ। और मैंने अपनी बुक को भी लॉन्च किया है, ठीक है, तो आप उस बुक को भी आप परचेज कर सकते हो बड़े आसानी से। यदि आप डी फार्मा, बी फार्मा या फिर आप G N M, A N M वगैरह कुछ भी कर रहे हो या प्रैक्टिस भी कर रहे हो, तो आपको वो बुक लेनी बहुत जरूरी है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, दोस्तों को शेयर कर देना। देखिए चलो स्टार्टिंग करते हैं हम यूनिट नंबर 1 में क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके पेपर में पूछे जाएंगे। तो डॉक्टर बनो ऑनलाइन यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो और दोस्तों को सभी को बता देना डॉक्टर बनो ऑनलाइन, बिल्कुल आप डॉक्टर बन सकते हो यदि आप उन क्वेश्चनों को याद, मतलब उन पूरे डिजीज को याद कर लोगे। तीन सौ, साढ़े तीन सौ डिजीज है, मतलब साढ़े तीन सौ डिजीज में आपका कवर होगा और कोई भी पेशेंट आपके सामने आ भी जाता है ना, तो आप उन डिजीज को भी छोड़ेंगे नहीं। मतलब कह सकते हैं जो गांव में जो डॉक्टर बैठते हैं उनको भी ये मेरी ये बुक को जरूर परचेज करना चाहिए। देखिए यहाँ बात करने वाले हैं, और बैच भी मैंने दे दिया है, यदि आप बुक लेना नहीं चाहते तो आप बैच को भी ले सकते हो, बैच आपके लिए हमेशा रहेगा और उस पर बैच पे पढ़ सकते हो, ठीक है। उन पर मैं सारी जानकारी देता हूँ जो मेरे प्रैक्टिस के आधार पर जो मैंने सीखी है। देखिए यहाँ बात करने वाले हैं जूलॉजी के फाइव, मतलब botany के पेपर के बारे में, bsc 5 semester में। यहाँ पहला यूनिट है, यूनिट में हमारा पहला क्वेश्चन जो है वो है अनुवंशिकी, ठीक है, जिसे हम जेनेटिक्स बोलते हैं। तो जेनेटिक्स होती है, इस पर टिप्पणी पूछता है। आरएनए क्या है, इसके बारे में आपको याद करना है। 2023 के दिसंबर में और जनवरी में जो 2024 में आने वाला क्वेश्चन है। उसके बाद में डीएनए की संरचना क्या है, उसके कितने प्रकार होते हैं। डीएनए डोल हक्सल के मॉडल के बारे में आपको याद कर लेना है।
उसके बाद में आता है क्वेश्चन रूपांतरण क्या है, उसकी घटनाओं के बारे में, ठीक है। तो ट्रांसलेशन को छोड़ दीजिएगा। यहाँ यूनिट नंबर जब दो में पहुंचेंगे तो यूनिट नंबर दो में आपसे पूछता है ट्रांसक्रिप्शन, ठीक है, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है, उसके कारण क्या है, ये याद करेंगे। उसके बाद में आपको जेनेटिक कोड के बारे में याद करना है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और जेनेटिक कोड के कितने प्रकार होते हैं ये भी आपको याद करना है। उसके बाद में आपको देखना है, देखिए प्रकार, देखो प्रोटीन संश्लेषण क्या होता है, इसको याद कर लेना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लॉन्ग में पूछता है, शॉर्ट में बन जाता है। उसके बाद में इसको भी छोड़ देना है। और उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, देखिए इसको भी हटा देना है, ऑपरेशन रेगुलेशन, इसको पढ़ लेना। ऑपरेशन रेगुलेशन क्या होता है या ऑपरेशन क्या होता है, उसको कैसे नियंत्रण करते हैं, ठीक है। जीन क्या होता है, जीन को पढ़ लेना, लाइन चक्र को छोड़ दीजिए, सबको खत्म करो। यूनिट नंबर तीन में पहुंच जाओ। यूनिट नंबर तीन में क्या पढ़ना है साथियों, यूनिट नंबर तीन में आपको पढ़ना है जेनेटिक इंजीनियरिंग क्या होता है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जेनेटिक इंजीनियरिंग, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के बारे में याद करना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। पीसीआर क्या होता है, पीसीआर, ठीक है, तो पीसीआर को पढ़ लेना, जिसे हम पॉलीमरेज चेन श्रृंखला कहते हैं, तो इसको पढ़ के जाना है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसको हटा देना, एंटीबायोटिक इंजीनियरिंग को हटा दीजिए। यूनिट नंबर चार में जब पहुंचेंगे तो यूनिट नंबर चार में आपको क्या याद करना है, चाहे वो लॉन्ग में हो शॉर्ट में, बस इन्हीं क्वेश्चनों को पढ़ना है जैसे आपके नोट्स में दे रखी है। यदि आपके पास नोट्स नहीं तो Paper Hacker Official App जो मैंने कहा था डाउनलोड करने के लिए स्टार्टिंग में इंस्टॉल कर लेना, वहां सारे नोट्स मिल जाएंगे, नीचे जाते रहना। यहाँ देखिए उसके बाद में है जैविक, यहाँ कह रहा है जैविक तनाव प्रक्रिया, इसके बाद में, और यहाँ बोला गया है, देखिए यहाँ बोला गया है जनक के उत्पादन, इसको हटा दीजिए, भारत को, भारत के नियंत्रण तंत्र की परिभाषा, इसको जनक के उत्पादकों की पहचान खत्म करो। उसके बाद यूनिट नंबर चार में तो कुछ तो पढ़ना पड़ेगा, तो जैविक और प्रतिरोधी पौधों के बारे में पढ़ लेना, जैविक तनाव प्रतिरोधी जो पौधे होते हैं इनके बारे में पढ़ लेना, बाकी सब छोड़ दीजिए। उसके बाद में यूनिट नंबर पांच में पहुंचेंगे तो यूनिट नंबर पांच में हमसे पूछा गया है जैव सूचना विज्ञान के उद्देश्य के बारे में, जैव विज्ञान सुपर कंप्यूटर भूमिका। देखो जीव विज्ञान में सुपर कंप्यूटर की भूमिका क्या है, ये क्वेश्चन देखना है। उसके बाद में, उसके बाद में नीचे पहुंच जाना, जैव सूचना अनुप्रयोग हटाओ। इसके बाद में देखो एक है जैव, जैव सूचना विज्ञान का अनुप्रयोग, ये देखिए ये वाला क्वेश्चन देख लेना, ठीक है। उसके बाद में काफी इंपॉर्टेंट है। यूनिट नंबर छह में जब पहुंचेंगे तो यूनिट नंबर छह में आपको याद करना है कि जो मैंने आपको बताया था जैव सूचना विज्ञान संबंधित प्रणाली जो ऊपर बताई थी कि अनुप्रयोग बताई है, तो उसके कितने प्रकार होते हैं, ये देखो ऊपर वाला क्वेश्चन चेक कर लीजिए, ये वाला, ये वाला, इसके कितने प्रकार होते हैं ये भी आपको देखना है। उसके बाद में जैविक डाटाबेस क्या होता है, तो जैविक डाटाबेस के प्रकार हटा दीजिए। यूनिट नंबर सात में पहुंचिए। यूनिट नंबर सात में आपको देखना है कि डाटा जो डेटा है, डेटा का संरचना क्या होता है, इसके बारे में याद करेंगे, ठीक है। और सीक्वेंस एनोटेशन, प्रोटीन क्लस्टरिंग, इसको, इसको पढ़ लेना, ठीक है, साइक्लोबेसिंग के बारे में। और उसके बाद में एक यूनिट आता है, लास्ट यूनिट है, इसमें आपको आठवीं यूनिट में जो पढ़ना है वो पढ़ना है आपको देखिए इसमें है फाइलोजेनेटिक ट्री क्या होता है, ये वाला क्वेश्चन को देख लेना, अनुप्रयोग एनालिटिक इसको हटा दीजिए और ये तीनों को अच्छे तरीके से पढ़ लेना क्योंकि ये तीनों एक साथ पूछेगा तो लॉन्ग में पूछेगा, ठीक है। हेमोलॉजी क्या होती है ये आपसे पूछेगा, ठीक है। उसके बाद में आइडेंटिटी क्या होती है, आइडेंटिटी इसके बारे में पूछेगा, या सिमिलरिटी क्या होती है इसके बारे में आपसे परिभाषा पूछ लेता है, वो भी शॉर्ट नोट्स के द्वारा। तो इन तीनों के अलग अलग पूछेगा तो ये लॉन्ग में बन जाता है, तो इसलिए इन क्वेश्चनों को याद कर लें। और मैं I hope मैंने जो दिए वो सारे क्वेश्चन आपने याद पहले भी कर रखे होंगे और याद कर रखे हैं तो इनको इनको ही रटना है और पेपर देने चले जाना है। सारे के सारे क्वेश्चन यही आएंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों को शेयर कर दीजिए। कोई भी प्रॉब्लम है और किसी का आपका पेपर है और आपको लगता है कि मुझे कल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सर बना के दे दीजिए, तो मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर दिया करो या फिर मुझे कॉल कर लिया करो, ठीक है। Thank you.